परम सत्कार्योग सासंगर जी रस्ना पवित्तर करिये टे आखिये तांसेरी साथगुरू जगजीत सेंग जी तांसेरी साथगुरू उदे सेंग जी सासंगर जी आजदा लेख है मानवी पावानू समझन वाली शक्षियत यह लेखक ने डॉक्टर जस्पाल सिंग रंधावा प्रिंसिपल लाइलपूर खाल्सा कॉलेज जलंदर दास्दे ने मेननू सचे पाशे से सागु जगजी सिंग जीते दर्शन करंदा सुपाग ओदो तो प्रापत है जदो तो सूर्थ संभाली हुई है आप साधे कार पिंड कालू वहर अक्सर चरण पौन दी किर्पा कारदे रेंदेसन ओनन वसी रिष्टे वज्जों फुफट जी नहीं सी कह सकदी बजुर्गा दी खास हदायत सी सद्गुरु रिष्टे दारियां तो उत्ते हुंदा है उसलिए सारी संगत हुंदी है साधे बाबाजी अपने प्रोणे नू सचे पाश्चा दे शब्दा नाल ही अर्ज कर देसन पर साध्गुरां दी वड़तन रही उनने साधे परवार नू सदा बनदा स्थान दिता जित्थो तक मेरा अंदाजा है सचे पाश्चा जी लागबाग महिन्ने वीच एक वार जरूर चरन पाउन देसन पोगपुर तो पिंड नू कच्छी सडक सी बर साध्दे दिना वीच पिंड पाउंचन वीच काफी मुश्कल आउन दी सी कई वार पहला संदेशा आजान दा एक दो सिंग भी आजान दे जिना वीच एक अकसर संद गुल जार सिंग होया कर देसन सर दिया दे दिना वीच जदो चरन पाउन दी किर्पा करनी और किद्रे भी नहीं है अकसर शाम नू पॉंचना राद देर तक बचन भी लास उन्दे रहने बाबाजी अते असी सारे जमीन उपर चरना बैठना पर साध्गुरा कहना सरदार जी तुसी मेरे को लासन उपर आजाओ ओदो ता समझ नहीं आउन दी छोटे सा पर आज समझ आ रहे हैं सचेपाशा अंदर रिष्टे पक्खो वड्यादा सतकार सी कई वार किसी सिखने आना सरदार जी सचेपाशा जी ने पैने से बॉनले ही हुकम पेज्या है उथ सुकता पैड़ा होनी क्यों बुलावा आया है तीसरे दिन बाबा जी नू आपस आंदे ही पुछना की गाल सी अक्सर जवाब मिलना सचेपाशा जी ने बस एन नहीं क्या सरदार जी राती ठांड बड़ी सी केड़ी खिट केड़ा मानवी जजबा केड़ी चोट समझ नहीं सी आंदी एक दिन दुपैरे सचेपाशा जी नुकमाया अज राद्धा दवान अते कल स्वेरे वारा कार लगेगा पांच छे सिंग पॉंच गे शामनु संथ प्रीटम सिंग फगवाडे वाले जथे ना लागे अया पूर्तो महंत आत्म सिंग जी आगे कारवीच रोण गया अधभुत रुहानियत पर्या महाल बाण ग सची पाशा जपानी कारवीच जिसनु संथ लश्चमन सिंग फगवाडे वाले चलारे सन ने आके धर्शन दिते केडी पागावाली कडी सी उन्ना दिने वीच बीजली नई सी हुन दी पर कारवीच एक जे ही रोश्नी हो गई जिसनु ब्यान ही नई सी किता जा सक्दा शबद उचारे यारडे दा सानू सत्तर चंगा पाट खेड़े आदा रहना साराई महौल आ लोकिक बाण गया सची पाशा विराग परिले जिवी शबद उचारन का रेसन जथा आती संगत मंत्र मुग्द अवस्था विच साथ दे रेसी साथ गुराने दिवान दिस माप्त शबद उचारे साब चंगे विच सन मैसूस हो लगा कि आज नेतनी मुप्रत मानवी अति रुखानी अभी व्यक्ती हो रही है क्यों ना होवे सच्चे पाशा मानवी गुणानाल परपूर शक्षियत दे तारनी विहन आज ओ आपनी अर धांगनी दी जमन पोहें उपर सिंदर कॉर्दा कारसी जो जीवन पंध था थोड़ा समा बतीत कारके अकाल पूरक दी रजा अनुसार गुरपूरी नु तूर गैसन साधे परिवार उपस अगुरपताप सिंग जी दी बक्षिश नाल जो सच्चे पाशा सागुजयक जी सिंग जी दे सौरा परिवार बनन सड्य पूआजी रजिंदर कॉर सब पेण प्रावा विच्चो वड़े सन महाराज अती पूआजी आम तोरते पैणिसाइबी रह थे सन सागुपताप सिंग जी दी उकमनाल पूआजी नु मंडी पेश दित आ गया महाराज जग जी सिंग जी पैणिसाइबी सन कुछ दीना माराज निन पता लगा तुरंत मंडि पहुंच गई युवै Ugh महाराजी निन पता लगा तुरंत मंडि पहुंच गई 60 सथ 아e बाबाजी निवडे पर आसरदार जीवन सिंग पहुंच गए, क्योंकि बाकी सब छोटे सन, बाबाजी जेलवीच सन, दुख दाई कटना सी, महराजी ने बहुत दुख मनाया, पर कालू वेहर वाले कारनाल, महराजी ने अपना मुँ वाला नाता सदा कायम रख्या, विशेश किर्पा द्रिष्टी रखी, एक जो काफी जोर्नाल किसी नू पहर रहा सी, उटके सारे दोडे ता विख्या, साद्गुर्जी एक डंडे नाल कुट्टे दा मुकाबला कार रहे सन, सारे हैरान होगे, कुट्टे नू बन्या गया, सची पाश्या जी ने क्या, कि मेनू आपना नहीं समझ दा, सब दा मान पा साद्गुर्जी तुसीता साड़ी रूम रूम विच वस्य हो, रुहानियत पर पूर, पाश्या एक पूरन मानवी पावनावानू समझन वाली शक्षियत हन, सारी आखली ए तान तान शिरी साद्गुरु जग जीत सिंग जी, ओना दे चर्णा विच साड़ी अनीका वारी डडॉत बंदना है